Hello my dear YouTube family, आज मैं इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप आसानी से Samsung J2 के मोबाइल को किस तरीके से आप आसानी से फॉर्मेट कर सकते हैं, रीसेट कर सकते हैं। और इस वीडियो में मैं आप सभी को 2022 का सबसे आसान तरीका बताने वाला हूं और यहां पे मैं आप सभी को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो इसके लिए आप सभी को यह वीडियो कंप्लीट देखना होगा बिना स्किप किए। सो फाइन, चलिए बिना देर किए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं। सो फाइनल देखिए यहाँ पे यही है Samsung J2 की मोबाइल और इसी मोबाइल को यहाँ पे फॉर्मेट करना है, रीसेट करना है। तो चलिए यहाँ पे इस मोबाइल को फॉर्मेट करने से पहले मैं इस मोबाइल के बैक में दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे ये मोबाइल बैक में कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल रही है और यहाँ पे सैमसंग लिखा हुआ है। तो चलिए यहाँ पे मैं फॉर्मेट करके अब आप सभी को दिखाता हूँ। तो फॉर्मेट करने के लिए सबसे पहले इस मोबाइल के मेन सेटिंग में जाना होगा। तो चलिए यहाँ पर मैं पासवर्ड पहले ओपन कर लेता हूँ। ओपन करके मैं आप सभी को दिखाता हूँ। तो ये पासवर्ड मैंने यहाँ पे एंटर कर लिया। एंटर करने के बाद से सबसे पहले आपको इस मोबाइल के मेन सेटिंग में जाना होगा। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले इस मोबाइल के मेन सेटिंग में जाना होगा। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है सेटिंग्स, इसे आपको ओपन करना होगा। जैसे आप ओपन करेंगे तो देखिए यहाँ पे कुछ उस तरीके से ओपन हो जाएगा। अब इसके बाद से देखिए यहाँ पे सैमसंग की जितनी भी सेटिंग होता है सारी सेटिंग यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे देखिए बहुत सारी सेटिंग आपको देखने को मिल रही है। तो इस मोबाइल को सेट करने के लिए, फॉर्मेट करने के लिए सबसे पहले आपको इस वाले सेटिंग में जाना होगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है बैकअप एंड रीसेट, इस वाले सेटिंग को आपको ओपन करना होगा। तो चलिए यहाँ पे मैं ओपन करके और फॉर्मेट करके आप सभी को दिखाता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक करूँगा, जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके से इंटरफेस में लेके आ जाएगा। अब इसके बाद से इस मोबाइल को फॉर्मेट करना है तो सबसे पहले आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ओपन करना होगा। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है फैक्ट्री डेटा रीसेट, तो यहीं पे क्लिक करके आप आसानी से इसे फॉर्मेट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा और यहाँ पे बोलेगा कि जितना भी इस मोबाइल में अकाउंट बना हुआ है सारा अकाउंट यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। जितना भी मोबाइल में जो कुछ रखे रहेंगे वो सारा यहाँ से डिलीट हो जाएगा, फॉर्मेट हो जाएगा। अब इसके बाद से अगर आपको फॉर्मेट करना है तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है रीसेट डिवाइस, इस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे तो आपकी डिवाइस यहाँ से फॉर्मेट हो जाएगी। तो चलिए यहाँ पे मैं क्लिक करके इसे फॉर्मेट कर देता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे मोबाइल में पासवर्ड इंटर किया गया है, डाला गया है। तो उस पासवर्ड को यहाँ पे दोबारा से इंटर करना होगा और इंटर करके इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे अभी ये बोल रहा है, दोबारा से वार्निंग दे रहा है कि इस मोबाइल में जितना भी रहेगा पर्सनल चीज़ वो सारा यहाँ से डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ हमें फॉर्मेट करना है, रीसेट करना है, तो सिंपली इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सब कुछ इरेज कर सकते हैं, यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, फॉर्मेट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं प्रेस कर दूंगा तो देखिए यहाँ पे, और यहाँ पे देखिए सेटिंग डाउन लिखा है और उसके बाद से देखिए यहाँ पे सैमसंग लिख दिया और उसके बाद से ये प्रोसेस होने लगेगा। और उसके बाद से देखिए यहाँ पे सैमसंग गैलेक्सी J2 लिख देगा और उसके बाद से देखिए यहाँ पे प्रोसेस हो गए कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे लिखा हुआ है इंस्टॉलिंग सिस्टम अपडेट, मतलब यहाँ पे अभी सिस्टम को अपडेट कर रहा है। तो ये अपडेट होने में थोड़ा सा टाइम लेता है। तो चलिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा देर तक वेट कर लेता हूँ। और यहाँ पे देखिए अभी इरेजिंग लिख दिया है, मतलब यहाँ पे फॉर्मेट कर रहा है और ये प्रोसेस होने में थोड़ा सा टाइम लेता है। तो देखिए यहाँ पे ये फॉर्मेट भी हो गया है और उसके बाद से देखिए यहाँ पे दोबारा से Samsung J2 Galaxy लिख देगा और उसके बाद से देखिए दोबारा से ये प्रोसेस होके सैमसंग लिख देगा। और अभी देखिए ये प्रोसेस हो रहा है और ये प्रोसेस होने में थोड़ा सा टाइम लेता है। तो चलिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ और उसके बाद से मैं आगे वाले स्टेप को बताता हूँ। सो फाइनली आगे वाले स्टेप को बताने से पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करिए और बगल में बेल आइकन होगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं वीडियो सबसे पहले आप सभी को मिल जाए और आप आसानी से उस वीडियो को देख पाएँ। सो फाइनल चलिए अब मैं आगे वाले स्टेप को बताता हूँ। और इसके बाद से देखिए जैसे ओपन होगा तो देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए बहुत सारा लैंग्वेज आपको देखने को मिल रहा है। तो जिस कंट्री में आप हैं उस लैंग्वेज को यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद से सिंपली इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे अभी बहुत सारा ऑप्शन आ रहा है। तो चलिए यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद से मैं आप सभी को आगे वाले स्टेप को बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया इंग्लिश यूनाइटेड किंग। अब इसके बाद से आपको क्या करना होगा, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, एरो बना हुआ है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब इसके बाद से देखिए यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। बट उससे पहले यहाँ पे इसे क्लोज़ कर देंगे। क्लोज़ करने के बाद से यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे ये प्रोसेस होकर कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पे आपको एक्सेप्ट करके सिंपली यहाँ पे नीचे आके इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। और उसके बाद से जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। और यहाँ पे देखिए डिसएग्री है और यहाँ पे अग्री है, तो सिंपली इस अग्री वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे टाइम और डेट सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, तो अब आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा नेक्स्ट वाले पे। जैसे ही नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके से ये प्रोसेस होके यहाँ पे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम इंटर करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पे आप अपना फर्स्ट नेम और यहाँ पे लास्ट नेम इंटर कर देंगे।
सो देखिए यहाँ पे मैंने नेम को इंटर कर दिया है। इंटर करने के बाद से अब आपको क्या करना होगा, सिंपली इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। जैसे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे ये प्रोसेस होके कुछ इस तरीके से पैटर्न इंटर करने के लिए बोलेगा, लॉक लगाने के लिए बोलेगा। तो ये चीज़ हम बाद में करेंगे। तो सिंपली इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो देखिए दोबारा से यहाँ पर दो ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर don't skip है और यहाँ पर देखिए स्किप एनीवेयर। तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे गूगल के सर्विस को एक्सेप्ट करने के लिए बोलेगा। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे ये प्रोसेस होके कुछ इस तरीके से आ जाएगा।
सो फाइनली आगे वाले स्टेप को बताने से पहले अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में बेल आइकन होगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। इससे क्या होगा, जब भी मैं कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगा नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी को मिल जाएगा और आप आसानी से उस वीडियो को देख पाएंगे। सो फाइन, चलिए अब मैं आगे वाले स्टेप को बताता हूँ।
अब यहाँ पे देखिए सैमसंग अकाउंट क्रिएट करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पे सैमसंग अकाउंट क्रिएट नहीं करना है, हमें सिंपली इस स्किप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर भी हमें स्किप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे स्किप वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे सेटअप कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे लिखा हुआ है सेटअप कंप्लीट। अब इसके बाद से देखिए यहाँ पे फिनिश का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है, तो सिंपली इस फिनिश वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे ये प्रोसेस होके कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा और ये मोबाइल फॉर्मेट होके यहाँ पे कुछ इस तरीके से ओपन हो गया है। और यहाँ पे देखिए बहुत सारे एप्लीकेशन आप देख पा रहे होंगे और ये प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन है, मतलब ये पहले से यहाँ पे इंस्टॉल रहता है। तो इस तरीके से आप आसानी से सैमसंग J2 के मोबाइल को फॉर्मेट कर सकते हैं, रीसेट कर सकते हैं।
सो फाइनली I hope अब आप सभी को समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आप आसानी से सैमसंग J2 के मोबाइल को फॉर्मेट किया जाता है, रीसेट किया जाता है। और अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करिए ताकि उन्हें भी पता चले और वो भी आसानी से घर बैठे ही अपने सैमसंग J2 के मोबाइल को फॉर्मेट कर सकें, रीसेट कर सकें। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन होगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। क्या देख रहे हैं, सब्सक्राइब करिए और बगल में बेल आइकन होगा, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर दीजिए। इससे क्या होगा, जब भी मैं कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी को मिल जाएगा और आप आसानी से उस वीडियो को देख पाएंगे। So finally thank you so much for watching this video.